भगवान शिव का 1000 वर्ष पुराना मंदिर, जिसे मुस्लिम शासकों ने तोड़ने के लिए गोले तक दागे, लेकिन ग्वालियर चंबल अंचल के बीहड़ों में लटकते हुए पत्थरों से बना सिहोनिया का kakanmath mandir आज भी मौजूद है। चंबल के बीहड़ में बना ये मंदिर 10 किलोमीटर दूर से ही दिखाई देता है। जैसे जैसे इस मंदिर के नज़दीक जाते हैं, इसका एक एक पत्थर लटकते हुए दिखाई देने लगता है। जितना नज़दीक जाएंगे दिल में उतनी ही दहशत सी होने लगती है। इसके बावजूद ये पत्थर इस कदर लगे हैं कि कोई इन्हें लेश मात्र भी नहीं हिला सकता है। आसपास बने कई छोटे छोटे मंदिर नष्ट हो गए हैं, लेकिन इस मंदिर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। मंदिर के बारे में कमाल की बात तो यह है कि जिन पत्थरों से यह मंदिर बना है, आसपास के इलाके में ये पत्थर नहीं मिलते हैं। कहते हैं कि कहीं दूर से खाली मैदान में पत्थर लाकर भूतों ने एक रात में इस मंदिर का निर्माण कर दिया। मंदिर को देखकर यह भी लगता है कि इसका निर्माण अचानक छोड़ दिया गया हो। स्थानीय लोग बताते हैं कि मंदिर बनते बनते सुबह हो गई, इसलिए मंदिर को अधूरा छोड़कर ही भूत प्रेत चले गए। और एक कहानी ये भी है, kakanmath mandir को लेकर एक कहानी यह बताई जाती है कि इस मंदिर का निर्माण 11वीं शताब्दी में कच्छावाहा वंश के राजा कीर्ति सिंह के शासनकाल में हुआ था। राजा कीर्ति सिंह और उनकी पत्नी रानी ककनावती भगवान भोलेनाथ की अनन्य भक्त थीं। उन्होंने ही इस मंदिर का निर्माण कराया था, इसलिए इसका नाम kakanmath mandir पड़ा। kakanmath mandir के बारे में बताया जाता है कि बड़े बड़े पत्थरों से बने इस मंदिर के निर्माण में किसी भी तरह के सीमेंट गारे का उपयोग नहीं किया गया है। सभी पत्थर एक के ऊपर एक कतारबद्ध रखे हुए हैं। एक बार देखकर तो मन में यह सवाल उठता है कि कहीं ये गिर ना जाए, लेकिन यह मंदिर वर्षों से अपने स्थान पर अडिग खड़ा है। इस मंदिर को लेकर कई तरह की किंवदंतियां हैं। पूरे अंचल में एक किंवदंती सबसे ज्यादा मशहूर है कि मंदिर का निर्माण भूतों ने किया था। वहीं मंदिर में एक प्राचीन शिवलिंग विराजमान है, जिसके पीछे यह तर्क दिया जाता है कि भगवान शिव का एक नाम भूतनाथ भी है। भोलेनाथ ने सिर्फ देवी देवताओं और इंसानों के भगवान है, बल्कि उनको भूत प्रेत व दानव भी भगवान मानकर पूजते हैं। पुराणों में लिखा है कि भगवान शिव की शादी में देवी देवताओं के अलावा भूत प्रेत भी बाराती बनकर आए थे और इस मंदिर का निर्माण भी भूतों ने किया है। इस मंदिर को देखने में लगता है कि यह कभी भी गिर सकता है, लेकिन kakanmath mandir सैकड़ों सालों से इसी तरह टिका हुआ है। यह एक अद्भुत करिश्मा है। इसकी एक और विशेषता है कि इस मंदिर के आसपास के सभी मंदिर टूट गए हैं, लेकिन kakanmath mandir आज भी सुरक्षित है। मुरैना में स्थित kakanmath mandir पर्यटकों के लिए आस्था का स्थल है। यहाँ की कला और मंदिर की बड़ी बड़ी शिलाओं को देखकर पर्यटक भी इस मंदिर की तारीफ करने से खुद को नहीं रोक पाते हैं। मंदिर की दीवारों पर देवी देवताओं की प्रतिमाएं पर्यटकों को खजुराहो की याद दिलाती है।
कहा जाता है कि रात में यहाँ वो नज़ारा दिखता है जिसे देखकर किसी भी इंसान की रूह कांप जाएगी। kakanmath मंदिर का इतिहास करीब 1000 साल पुराना है। बेजोड़ स्थापत्य कला का उदाहरण ये मंदिर पत्थरों को एक दूसरे से सटा कर बनाया गया है। मंदिर का संतुलन पत्थरों पर इस तरह बना है कि बड़े बड़े तूफान और आंधी भी इसे हिला नहीं पाए। कुछ लोग यह मानते हैं कि कोई चमत्कारिक अदृश्य शक्ति है जो मंदिर की रक्षा करती है। इस मंदिर के बीचों बीच शिवलिंग स्थापित है। 120 फीट ऊंचे इस मंदिर का ऊपरी सिरा और गर्भगृह सैकड़ों साल बाद भी सुरक्षित है।